Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो अभी अभी यहाँ पे LNMU के द्वारा वेबसाइट पे admit card डाउनलोड का लिंक जारी कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे छात्र छात्राएँ ऐसे जिनका अभी तक admit card डाउनलोड नहीं हुआ है और जिनका भी डाउनलोड हुआ है तो उनके admit card पे एग्ज़ाम का डेट यहाँ पे गलत दे दिया गया है। तो मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था और इस वाले वीडियो में आपको डिटेल में अच्छे से बिल्कुल समझाने वाला हूँ। तो आपसे भी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिए और प्लीज़ स्किप ना करिया करें, नहीं तो आपको क्या समझ में नहीं आता इन्फॉर्मेशन, फिर आप वही चीज़ जो है कमेंट में पूछ देते हो। तो इसलिए आपसे से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा विदाउट स्किप कंप्लीट देखिए। तो मैं आपको पूरा admit card के बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ पे देने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे पॉइंट लिखा हुआ है, स्नातक तृतीय खंड 2019 से 22 के वैसे परीक्षार्थी जिन्होंने परीक्षा प्रपत्र ऑफलाइन माध्यम से भरा है, वे अपना प्रवेश पत्र दिनांक 10 सितंबर से डाउनलोड करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट ने यहाँ पे ऑफलाइन भरा था अपना एग्जामिनेशन फॉर्म, यानी कि जो भी स्टूडेंट ने यहाँ पे ऑफलाइन पेमेंट किया था अपना, उसका यहाँ पे admit card जारी किया जाएगा 10 सितंबर 2022 को। तो जिन्होंने भी अपना ऑनलाइन भरा था उनका तो आज admit card डाउनलोड स्टार्ट हो गया और जिन्होंने ऑफलाइन भरा था उनका 10 सितंबर से स्टार्ट होगा डाउनलोड करना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेकंड पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, ऐसे परीक्षार्थी जिनका किसी कारणवश प्रवेश पत्र में फ़ोटो और सिग्नेचर नहीं हो, वे विहित स्थान पर अपना नवीनतम फ़ोटो चिपकाकर करते हुए एवं अपने महाविद्यालय के प्रधानाचार्य से अपना फ़ोटो अभी प्रमाणित करा लेंगे, उसके बाद ही प्रवेश पत्र मान्य होगा। इसका मतलब आप समझिए फ्रेंड्स, मान लीजिए आपका admit card जारी हो चुका है, मैं यहाँ पे फ़ोटो बना देता हूँ, ये आपका मान लीजिए admit card है, ठीक है। और आपको यहाँ पे स्पेस होता है, यहाँ पे क्या होता है, इतना में आपका फ़ोटो होता है और यहाँ पे आपका सिग्नेचर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लेटेस्ट अपना फ़ोटोग्राफ चिपका देना है, उसके बाद आपको यहाँ पे साइन करा लेना है और उसके बाद आपको अपने कॉलेजेस में चल जाना है इसको अभी प्रमाणित करने के लिए, यानी कि इसको वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद आपके कॉलेज का इसको वेरिफिकेशन करेंगे और तभी आपका ये admit card मान्य होगा। तो समझ में आ गया आपको फ्रेंड, जिनका यहाँ पे फ़ोटो सिग्नेचर शो नहीं करेगा उनको यहाँ पे निकाल के प्रिंट आउट उसके ऊपर चिपका लेना और अपना सिग्नेचर कर देना है। उसके बाद अपने कॉलेज में जाके इसको वेरिफिकेशन करा लेना, इतना आपको करना है। तो ये, ये दो पॉइंट इसमें लिखा हुआ था, मैंने आपको समझा दिया। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो इसमें नहीं लिखा हुआ है, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ वो क्या है। जैसे कि अभी आपने admit card देखा होगा जो जारी हुआ है, उसमें बहुत वाले बहुत बच्चों का उसमें एग्ज़ाम का डेट गलती लिखा हुआ है। तो हमने देखा था किसी का 2024 कर दिया है, ये पेपर फोर या पेपर थ्री किसी में भी हो सकता है, और जीईएस में किसी में 2023 कर दिया तो किसी में 2026 कर दिया है। तो ये सब देखने को मिल रहा है। तो अब आप बोलेंगे कि आप हम कौन से डेट को एग्ज़ाम देने जाएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको कोई कुछ भी बोले आपको भटकना नहीं है। जो आपका जो रूटीन है, एग्ज़ाम का रूटीन है, उसी के अनुसार आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा।
क्योंकि आपका जो रूटीन बनाया गया बिल्कुल सोच समझ के बनाया गया और यहाँ पे जो आपका रूटीन गलत हुआ है, सॉरी जो आपका admit card में डेट गलत हुआ है, उसका कारण है आपका डाटा सेंटर। तो डाटा सेंटर के अनुसार वो गलत हुआ, वो टेक्निकल एरर है, लेकिन आपका रूटीन कोई फॉलो किया जाएगा। जो भी आपका रूटीन में एग्ज़ाम का डेट दिया हुआ वही आपका ऑफिशियल डेट है और वही आपको admit card के नीचे लिखना है। जो भी आपका एरर है उसको डाउनलोड admit card आपको कर लेना और उसके हिसाब से पेपर नहीं देना है। जो आपको ऑफिशियल रूटीन जारी किया गया था LNMU के वेबसाइट पे ऑफिशियल रूटीन, उसी के अनुसार आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा और वही डेट आपको नीचे admit card पे लिख लेना और वही आपको मान्य होगा। ठीक है फ्रेंड, जो आपका admit card पे है उसको नहीं मानना है, आपका ऑफिशियल रूटीन जो पहले जारी किया था उसी के अनुसार आपको एग्ज़ाम देना है। तो जिस भी डेट का है आप अपना देख लीजिए और उसी के अनुसार आपका एग्ज़ाम होगा। तो यही सब था इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन admit card से related. अब मुझे लगता है कि किसी को भी admit card से related कोई क्वेश्चन नहीं होगा दिमाग में। तो जैसे ही यहाँ पे ऑफलाइन वाला अपडेट किया जाएगा दस तारीख को, उसका ही मैं आपको बता दूँ किस तरह से डाउनलोड करना है। तो यही सब था फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.